आज उत्राखन की देवफुल्य देलता का प्रत्मी होने के कारण मिला और मैंने पहले कहा कि ये सामान्य विध्यक नहीं है बलकि एक भारत की एकात्मात्ता का सूत्र है हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान बनाया था देव भूम्नी उत्राखन से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है धरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्षा के साथ कि हम इस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं देश के अन्ने राज्य भी इस दिसा में आगे बढ़े हैं Okay, I'm gonna cut across to my colleague Ashutosh Mishra who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out दोल नगाडों की ओर लिए चलते हैं जहाँ पर जश्ट चल रहा है नाचगाना महिलाएं पुरुष बड़ी संख्षा में और वो सब यहाँ कटा हुए थे कि जैसे कानून फास होगा उसके तुरंद बाद मिठाईया बाटी जाएगा और इसलिए आप देख रहे हैं कि जो है मुकुट से ले करके पकड़ी माला गंशा सब कुछ ले करके यहां पर आए गया और सड़को पर आप समझे पहले लोग कम थे लेकि जैसे जैसे शाम मुझे लगा कि आज बोड़िंग होगी उसके बाद यहाँ संख्या पढ़ने ल और जैसे ही वो नारे बादी के साथ जैसर राम का उद्गोश हुआ और यह प्रस्ता उसके बाद पारिट वा तुरंत में बाहर आये दिखाने के लिगी कैसे यहां पर आज कम से कम किसी सेलिबरेशन से कम मौका नहीं है अजना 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 प्रस्ता परे का इंद अजना अजना हो सुना है अजना अजनार शॉब आर धार श्तर ग्रस्ता का टार सबज़रेशन and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the assembly. Let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs. Ashutosh, in just a bit to get you those updates of what's really playing out there, but you can hear the celebrations around Ashutosh as well. So the nod has been given now to the UCC, a uniform civil law being put in place for all communities within the state. And live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand assembly. These are BJP MLA's who you can hear chanting, raising slogans. Even yesterday when the bill was tabled, there were slogans of Jai Shri Ram Bharat, Mata Ki Jai that were raised by BJP MLA's. All of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhami, who's been working on this for the last many, many months, been actively a part of drafting the UCC as well. The uniform civil code suggestions, and with regards to the directives that are put in place, there's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins. But we'll get to that in just a bit. I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast. Ashutosh, celebrations breaking out. The BJP is fulfilling that big promise in Uttarakhand. Well, the Uttarakhand has created history. And while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the assembly, Arvind Pandey, one of the BJP MLA from Uttarakhand is joining me here in the broadcast. The BJP Mishra, war of the king of Uttarakhand. मोधिशी के नत्रत्रों में उनके आफ्रबाद से उत्राखंड के सरकार पुष्टो सिंधामी के नत्रत्रत्रों सरकार ने यूशी सी को लागू किया है और ये देश के लिए पुरे मोडल बनेगा बहुत खुशी की बात है अब जो है पुलिस भेज रहे हैं आप जो है बेटरूम में पुलिस पहुंचाना चाहते हैं जन्जातियों को एक समान कानून नहीं है लेकिन सीम ये कह रहे थे कि देखिये हम बात में उनको शामिल करेंगे क्या इंतजार किया जा सकता था कि एक बार सबके लिए नियमावली तैय हो जाए सबसे चर्चा हो जाए लेकिन साथ साथ आव विल अलसो शो यू यू लाइव इमिजेस आप दी सेलिब्रेशन राइट आउट साइड है और आउट साइड विधान सभा ओल दी बीजेपी व क्या गलत है इसको भरके जंदा पार्टी में किया जो अपने आपे एतियासिक गला एक रिफॉर्म के तौर पर देखा जाएगा और पूरे देश के लिए ब्लूप्रिंट बनेगा पूरे देश के लिए एक मोडल है और मैं तो चाहता हूं सुप्रिम कोड का भी आदेश है कि UCC पूरे स्टेट कोई सभी स्टेट है हूँ लागू कर सकती है उसी करीम उत्रा घंडर ने काम किया है बढ़ाई की पात रहे हैं करें आफ देश करें अभी आप इस प्रूरे और मुल्पिवास्चन बनेख जीस्टाभा अब्ला इस्टेश के लागू कि अपर प्रूरे प्रूरे साफ चाहता है लो चुछ फ्रूरे झाड्वारे विए अपले और मुल्भाव ले पात्रा करें लिए, आजयों अशर च् इस्टेशल बीज़ फ्रियों ए स्विल अश्त शियृकाइबू बजयृकाइब। रहाँ इस एगी इन को इनके डिविल्लोग्साभ है, इनके ऑनके प्लिजोग्साभ बीसिपने गौर्ट्टियू कोट्वेस, इनके बीज़ूंड इनके ओंडियृकाइब। भेतार है जी जाराब का अशीम अशी आप एकार्था लिए एक अशी इंगा जाराब हुएशा है? अरफ जार तरी आजिन के एंगता पिंग लुट करिंध कर दो शुट को तो अजार्ट बार्ट से कर देए कि थोंग अजाज़न के लुट के लिगे जग भाज़ना है । और अप्रेश्टना प्रिजोटना ग।षिए काईट्टेंगी दोबसे हैं तुज्यरी उपके सालाफिए ट्रीजरी खिर फिलुप्साटम प्रेसेर इन पहुंड टूमें टौमजट्सा थोजट थे रुप्साट्टें प्रेशर हो प्रेस्टीम्ट् सेम्ना हमग है की प्रेस सिर्ष मुपने कर देलाई ताफ़े लिकना ठीम के विक दो है और मालीखी डिख विकना कपो कि एWक्ट बीभाई राधर भाद नेछिब देम तेम हम डॉल अप बुप्स जैजरान excelण को मेरे व ऩाय को देम को reaction that 2023 onut जहें तक फिन च्षिम्नेसर आग पिकेस्टे घंटेससेटनेच संफब ज्याि टेड़ने दोटेशने केया ड्रीजा सिरॉटनेट, भीजे हैं टुपर रहूंगर, थैक्षिंटने में सेटर रहूंगर, यह चाहिए इल्टेटेशने हैं के एक बातलेशने के लिए थे थोटी मेर् अन्हीन प्रफ्जाब अच्ट जड़ म1 प्रफिश कि आ лич गारचेश करने करippers अप tweak that was made in the BJP manifesto in the 2022 Assembly Elections in Uttarakhand, which is why you're seeing the kind of celebrations there with the BJP saying, we've fulfilled that big, big promise. And the BJP, of course, is maintaining that this is history that's been scripted, essentially, in Uttarakhand. And there's already a lot of buzz, Ashutosh, about other BJP rule states also following in a similar narrative, following the footsteps of Uttarakhand. And especially Gujarat and Assam, these two chief ministers have already said that we are keeping very close eye on the bill, especially, and also how it is going to be implemented. And clearly, the BJP rule state will take a cue from Uttarakhand, and the bill, those have been, remember, this 182 piece brought with several volumes that consist nearly more than 700 pages. So everything will be studied by, in fact, while you're speaking to Kishore Upad, the Tehri MLI said, several states have already approached us and we are providing them all the volumes, details, 182 pages of the total draft. They'll study it, and accordingly looking at their demographic structure and the... Okay, okay, Ashutosh, we're going to come back to you. We're cutting across live to the Uttarakhand chief minister. Pushkar Singh Dhami is expected to start speaking any moment. And now a big moment for the chief minister. He's been talking about this being a historic moment for the people of Uttarakhand and that they've fulfilled a promise made to the people of the state. All right, let's go. Thank you. सबसे पहले तो मैं अपने लिडिया के सभी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो दिन संकल्प लिए का दिन था बारह फरवरी 2022 और तब से लेकर आज जब ये विध्यक के रूप में पारित हो गया है विध्यक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सहयोग और इसको जन जन तक पहुचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के माध्यम से हुआ है आज का ये दिन उत्राखंड के लिए बहुत बिसेश दिन है आज देव भूमी के अंदर देव भूमी की इस विध्यान सबाने आज ये विशेश विध्यक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को प्रतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उठती रही थी को पारीद किया गया है इसके लिए मैं पुत्राखंड विधानसवा के सबीशेशू का सबी अपने सहीव्यों का धन्यवात करता हूं और विशेश समान नागरिक सहीता का जो एक्ट है जो विध्यक है उसको हम पारिद कर पाएं इसके साथ साथ मैं हमारे देश के यसस्वी प्रधान मंत्री आदनी नरेंदर मोदी जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनकी प्रेणा से उनके मारदसन में हमको आज ये विध्यक करने का आउसर मिला और उनके मारदसन में हमने काम किया आपको उनीची से प्रेणा मिली एक भारत स्रेश्ट बारत का जो उनका संकल्फ है उसी संकल्फ को अपनी प्रेणा मांते हुए हम आगे बढ़े और आज इसको विध्यक के रूप में पेरिद कर पाएं आज़णी प हमारे जब हमने इस बात को रखा था हमारी पार्टी में रखा था उन्हीं के मार्दसन में रखा था यह कानून सबको एक तरह से समानता का कानून है सबको एक रूपता का कानून है सबकी एकता का कानून है सबका समान अधिकार का कानून है यह इसके बारे में अलग-अलग ब स्ठानसवाः के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीज्शां इसपश्ट हो गए एक कानून हम किसी के खिलाप नहीं लाए हैं कि कानून किसी के विरूद नहीं हैं बलकि यह उन माताओं, बेहनों, बेटियों के लिए, जिनके जीवन में कई बार कुरूतियों के कारण से, कई बार असमानताओं के कारण से, उनको अनेक कस्टों का सामना करना पड़ता था, उनको यात्माओं का सामना करना पड़ता था, उन कुरूतियों के कारण से, उनका आत्मबल क सकति के भी हित में इस कानून में जहां विवहा तलाग गुजारा भत्ता उत्रादिकार लीविन रिलेस्टिंसिंग जैसे जो अनेक महत्रपूर्ण विसे हैं उन सभी विसेयों को इस कानून में सामिल किया गया है और लगवग दो बरसों के इस कालखंड में लगवग बारा फरवरी 2022 से हमने जब इसका संकल्व लिया था उत्राकरण की देवतुले जंता के सामने रखा था उसके बाद हमने कमेटी का गठन किया था ड्राफ्ट बनाने वाली कमेटी उन कमेटी के सदस्यों का भी मैं उनका भी दिल से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उन्होंने बिभीन बर्गों के बीच में जाकर उस कमेटी ने काम किया विभीन धार्मिक संटनों के लोगों से भी बात की लिए को भी संगठनों यह दोगवद्य दिली में भी कारीकरम किया और जो ड्राप्ट बनाया उस ड्राप का हमने आंकलन किया हमारी मंत्री परिशद में उसका आंकलन किया परिक्षण किया और उसके बाद उसको विधान सवा में विध्यक के रूप में प्रस्तूत किया आज ये विध्यक पारित हो गया है और मैं देव भूम जी का विशेश रूप से धन्यवाद करते हुए कि उत्राखंड की देवतुले जंता की तरफ से कि देश बनाने की तरफ उत्राखंड आगे बड़ा है उत्राखंड ने शुरुवात की है और भारतवर्स के अन्य राज्यों से भी हमारी यह प्रिक्षा रहेगी कि हमने इसको जैसे हमको स्विक्रती प्राफ्त हो जाएगी तो हम इसको कानुन के रूप में राज्य के अंदर लागू करें और राज्य में लागू करने के लिए जरूरी व्योणाव्य है बुच्चे चिपकार चीफ मिनिस्ट अबूषा इसकार शीज पुच्चार सेवाइब चाहओऊ कि अविनस्ट मुच्चार की समधाइंग ऑन्हीं पूस्ट ऑन्हीं लेगा सब्नाप्निस्ट अबियस्टा फिर यून जो घ्यू और साल पूषा टेजियन से अंगारी जैनीर I want to bring in now our legal editor, Nalini Sharma, also to kind of explain to you what the Uttarakhand Civil Code actually does to the current laws in place. Nalini, there's of course a lot of talk about what this does to marriage, to property and of course equal laws, same laws for all communities in the state. Let's focus of course on the one issue that everyone's been talking about, about living relationships and what UCC states about that in Uttarakhand now. Well Akshita, first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time, for several years it's been debated as to whether or not India should have UCC. In fact it wasn't very long back when we ourselves in Democratic Newsroom were debating as to whether or not India is ready for UCC. But what was repeated time and again was that UCC there's no draft also available so what is the question being asked. Now not only is there a draft in place but Uttarakhand has officially enacted it as a law as soon as it gets the assent it will be enacted as a law. So it's a big big breakthrough in the promise that has been given by the BJP time and again that they are going to bring in a uniform civil code for the entire country. Not for the entire country yet but yes for Uttarakhand it has been brought in. But now talking about living relationships, it's one of the four main aspects that the Uttarakhand UCC deals with. Along with living relationships there are also aspects of marriage, divorce as well as succession that are mentioned in the bill. There are some very stringent measures that have been put in place regarding living relationships where any couple who is entering into a living relationship in Uttarakhand will have to get it registered with the local authorities. In fact the records are also going to happen with, going to be with the police and not just when they are entering into a living relationship. Even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that, they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order before those steps can be done. And that's what there's been a lot of discussion about, about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy, one's personal life. Thanks very much Nalini for joining us. Uttarakhand Assembly, after detailed discussions, has now officially passed the Uniform Civil Code. It's now a reality in the state of Uttarakhand, the first state to go ahead and implement UCC. So now history being made in the state of Uttarakhand after a discussion. Remember that the bill was tabled yesterday by Chief Minister Pushkar Singh Dami. And now after detailed discussions, it's been passed by the state assembly. So UCC becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of Uttarakhand. We've been getting you details also what kind of provisions come into effect here. But the Chief Minister has repeatedly been saying that this is history that's been created on UCC in Uttarakhand. Let's cut across to the Chief Minister's reaction. Let's cut across to the Chief Minister's reaction. And in the state of UCC in the state of UCC in the state of UCC, it's been taken to the state of UCC. और मैंने पहले कहा कि ये सामान्य विध्यक नहीं है बलकि एक भारत की एकात्माक्ता का सूत्र है हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान बनाया था देवभूमनी उत्राखन से आज वही ओधारना साकार रूप लेने जा रही है तरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्छा के साथ कि हम इस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं देश के अन्य राज़ जीवी इस दिसा में आगे बढ़ है तो कि अपेक्षा अपेक्षा प्रूप लेक्षा नाच गाना महिलाए पुरुष बड़ी संग्ठा में और सब यहाई कटा हुए थे कि जैसे कामून पास होगा उसके तुरंचवाद में खाया बाटी जाईगर इसलिया आप देख रहे हैं कि जो है मुकुट से ले करके पकड़ी माला गंशा सब कुछ ले करके यहाँ पर आए गया और सड़को पर आप समझे पहले लोग कम थे लेकिन जैसे जैसे शाम मुझे लगा कि आज पोडिंग होगी उसके बाद यहाँ संख्या पढ़ने लगी और उसमें भी ज्यादा तर कानून पास हो रा था और जैसे ही वो नारे बादी के साथ जैसर राम का उद्गोश हुआ और यह प्रस्पा उसके बाद पारिट वा तुरंत में बहारा यह दिखाने के लिगी कैसे यहाँ पर आज कम से कम किसी से लिपरेशन से कम मौका नहीं है अंजना अजना अजना Okay, so that's Ashutosh reporting for us from Deiradun where he's showing us a sense of the celebrations. BJP leaders celebrating the fact that a common law now on marriage, on divorce, on property, on inheritance has now passed the assembly test in Uttarakhand. It was expected that it would sail through easily and that's exactly what's happened and that makes Uttarakhand the very first state to go ahead and implement UCC. It's led to a lot of speculation that perhaps many other states will now follow suit, that many other BJP rule states in particular will now start their conversation, start pushing forward, steam rolling ahead with their plans to introduce UCC. And considering that it's something that's also mentioned to the BJP manifesto, is this now going to set the ball rolling for a nationwide UCC as well, something for which there have been multiple indications a committee has also been set up. Of course, if you talk about the uniformed civil code as well, that has been passed in the assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the assembly. Let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs. Ashutosh Mishra in just a bit to get you those updates of what's really playing out there, but you can hear the celebrations around Ashutosh as well. So the nod has been given now to the UCC, a uniformed civil law being put in place for all communities within the state. And live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand assembly. These are BJP MLAs who you can hear chanting, raising slogans. Even yesterday when the bill was tabled, there were slogans of Jai Shree Ram Bharat, Mata Ki Jai that were raised by BJP MLAs. All of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhani, who's been working on this for the last many, many months, been actively a part of drafting the UCC as well. The uniformed civil code suggestions and with regards to the directives that are put in place, there's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins. But we'll get to that in just a bit. I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast. Ashutosh, celebrations breaking out. The BJP are fulfilling that big promise in Uttarakhand. Well, the Uttarakhand has created history. And while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the assembly, Arvind Pandey, one of the BJP MLA from Uttarakhand, you're joining me here in the broadcast. How big a day for Uttarakhand and what do you think? As you always say that the whole country gives water from the country, so the whole country will be a example of the whole country for the whole country? What day today? It was because you should leave the sun. They need to make a shelter while they are Waiting, they must take care of their family members before they work and a team will make it very happy. बनेगा बहुत खुशी की बात है लेकिन यह देखे विरोध था कंटेंशन को लेकर के इसमें आप जो है पुलिस भेज रहे हैं आप जो है बेडरूम में पुलिस पहुंचाना चाहते हैं जन जाते ओक एक समान कानून नहीं है लेकिन सीम यह कह रहे थे कि देखे हम बात में को शामिल करेंगे क्या इंतजार किया जा सकता था कि एक बार सबके लिए नियमावली तय हो जाए सबसे चर्चा हो जाए लेकिन साथ-साथ आव विल अलसो शो यूद लाइव इमेजेस आप दी सेलिब्रेशन राइट आउट साइड यह और आउटसाइज दिविधान सभा प्रेक्ति गलत हो सकता है लेकिन लिए एक रिफॉर्म के तौर पर देखा जाएगा और पूरे देश के लिए ब्लूप्रिंट बनेगा पूरे देश के लिए मोडल है और मैं तो चाहता हूँ सुप्रिम कोट का भी आदेश है कि यूची सी पुरे स्टेट कोई सभी स्टेट हो लागू कर सकती है उसी करी मोड़का घंडर ने काम किया है बदाई कि पात्र है बेनाली मीमारी आदेश और opened देशे ने नौसार्ण यूर्क्री एंडर मारी कोटीजीए इस के लिए और मिल्हात मिलस अट्डेंट मेंड़त्य सूप्रिम कोटीजीए यूच्णति 누 अटो बमंगा आदेश सम्चीन आधिव सहीज कर दो दो प्राइब दोगे बाएंट आग्षाम लागा बाला इन पुर्णान थे च्टेड इन प्राइब कोई ए्ट चुट इनर खाल टोगा रहा तेवर्टि इन प्रूरीज घंट चाई दोगे इंप पुरिए्ट चान थो गोड़े इन तेज अश्या थे रहें अजी अजय बीडिड बीज बीड बीडिक फिर गोसमे प्राथनों को बेने फिर अज़ इंजन्टर से लागार विर्टा विर्ट पर आफ वनुड अजय जोड़ वाव सब्टयूल को विडिशें इस्ति आफ आसे जो झालेज बो वोग दो आले जा जाएफ्ट साग्वानी कि कि अटॉखoss युजू परीज जाएशनी डार्णी का अच्पुन है अच्पिंट लूट रूप भी सेन्वाइख दे कि अच्पुर्ट जाएख्वाट सैंपुन हो है अच्पुन हो थार्पनी जाएख्ट किरिद रेर्स के प्रेश भीजुत प्रेश प्रेश देवर सब्सेट जोगा है तर्श मैंट रेह से जाज़ देड़ सेंट जाले कुमध खाफ जाम काम एंट शब सेब्स करा हैं एंट को अंड पुब्राटि प्रेश लाहूं को कुछ अपूजुत बार्स बावर्तों के कर दो प्यूल को प्यूल ट्राइब उन्जुने से भींडिल थे जिए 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 अग्टम्स अप्राइब कर दिए इंधर बॉड़ चैपने जिए अगार्ट प्रिणा ट्रेख धिल्द है। कर दो आख तार्यूमेट गिंद्धिंद्साट्राइव प्रिग्डश्टरा निंद्धिंध्य था थे रखुबूर है कि अध्सुन रख प्रिटर यहां कि अध्सक्राइव है अध्स्तिंग धिए नियुक्स्टूर इंद्धिंध्ड इंध्स्यूर्ण के जँश्वा कि you are seeing the kind of celebrations there with the BJP saying we have fulfilled that big, big promise and the BJP of course is maintaining that this is history that has been scripted essentially in Uttarakhand and there is already a lot of buzz, Ashutosh, about other BJP rule states also following in a similar narrative following the footsteps of Uttarakhand And especially Gujarat and Assam, these chief ministers have already said that we are keeping very close eye on these uh the bill especially and also how it is going to be implemented and clearly the bjp rule state will take a cue from utra khand and the bill those have been proper remember this 182 piece brought with several volumes that consists nearly more than 700 pages so all everything will be studied by in fact i was speaking to kishore upad that the tehri mlai said several states have already approached us and we are providing them all the volumes details 182 pages of the total draft they'll study it and accordingly looking at their demographic structure and the uh okay we're going to come back to you we're cutting across live to the utra khand chief minister okay right now of utra khand chief minister pushkar singh dhami is expected to start speaking any moment now a big moment for the chief minister he's been talking about this being a historic moment for the people of utra khand and that they've fulfilled a promise made to the people of the state सबी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो दिन संकल्प लियने का दिन था बारह फरवरी 2022 और तब से लेकर आज जब ये विद्हक के रूप में पारित हो गया है विद्हक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सहयोग और इसको जन जन तक पहुँचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के माद्यम से हुआ है आज का ये दिन उत्राखंड के लिए बहुत बिसेश दिन है आज देव भुमी के अंदर देव भुमी की इस बिद्हान सवा ने आज ये विशेश विधेयक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को परतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उपती रही थी जो बरसों परसों का इंतजार था वह देव भूमी उत्राखंड के अंदर इसकी शुरुआत हुई है और विधान सभा के अंदर आज इसको पारीत किया गया है इसके लिए मैं उत्राखंड विधान सभागे सभी सदस्यों का सबी अपने सहीवगियों का धन्यवाद करता हूँ और विशेश रूप से उत्राखंड की देवतुले जन्ता का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उनके कारण से ही उनके आसिरवाद से ही उनके समर्थन से ही और उन्होंने जो हमको सरकार मा आने का मौका दिया उसके कारण से ही आज हम ये कानून वना पाए समान नागिक सहीता का जो एक्ट है जो विधेयक है उसको हम पारिद कर पाए इसके साथ साथ मैं हमारे देश के यसश्वी प्रधान मंत्री आजणी नरेंदर मोदी जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उनकी प्रेणा से उनके मारदसन में हमको आज ये विधेयक प्राजी की विधान सवा में पारिद करने का अवसर मिला और उनके मारदसन में हमने काम किया हमको उनी से प्रेणा मिली एक भारत स्रेश्वारत का जो उनका संकल्प है उसी संकल्प को अपनी प्रेणा मानते ह हुए हम आगे बड़े और आज इसको विद्यक के रूप में पेरित कर पाए अरणी प्रधान मंत्री जी के मारदसन में उत्राखंड मैं समान नागरिक सहिता का जो आउसर है चुकि चुनाओं के वक्त आरणी प्रधान मंत्री जी यहां आये थे उन्होंने भी हमारे जब हमन इस बात को रखा था हमारी पार्टी में रखा था उन्हीं के मारदसन में रखा था यह कानून सब को एक तरह 미क्ता का इका समान में अधिकार इसके बारे में अलग अलग बातें कर रहे थे लेकिन सारी बातें आज और कल जो दो दिन विधांसवा के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीजां इसपस्ट हो गई हैं कि ये कानून हम किसी के खिलाप नहीं लाये हैं, ये कानून किसी के बिरूद नहीं है, बलकि ये उन माताओं, बेहनों, बेटियों के लिए, जिनके जीवन में कई बार कुरूतियों के कारण से, कई बार असमानताओं के कारण से, उनको अनेक कस्टों का सामना करना पड़ता अनेक बार उनको यात्माओं का सामना करना पड़ता था उन कुरूतियों के कारण से उनका आत्मवल कंजोर होता था उनके आत्मवल को मजबूत करने का काम उनको उत्थान की ओल ले जाने का काम उनकी सरवांगिन उन्नती के लिए ये कानून हमने बनाया है ये सब बच्चों के भी हित में माध्रसक्ती के भी हित में इस कानून में जहां वियुहा तलाक, गुजारा भत्ता, उत्रा दिकार, लीविन रिलेसmealिंसींग जैसे जो अनेक महत्पूर्ण विसें उन्सभी विस्यों को इस कानून में सामिल किया गया है और लगवग दो बरसों के इस कालखंड में लगवग बारा फरवरी 2022 से हमने जब इसका संकल्व लिया था उत्राखंड की देवतुले जंता के सामने रखा था उसके बाद हमने कमेटी का गठन किया था ड्राफ्ट बनाने वाली कमेटी उन कमेटी के सदस्यों का भी मैं उनका भी दिल से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उन्होंने विभिन बर्गों के बीच में जाकर उस कमेटी ने काम किया विभिन धार्मिक संगठनों के लोगों से भी बात की उन्होंने जंजातियों के ब पिचार इसमें लिए सुझाव लेकर और पैटालीस बड़े जनसंबात के कारिकरम किये दिल्ली में भी कारिकरम किया और जो ड्राप्ट बनाया उस ड्राप का हमने आकलन किया हमारी मंत्री परिशद में उसका आकलन किया परिक्षण किया और उसके बाद उसको विधानसवा म जिनों ने इसमें सहवागी होने का जिनको ये अउसर मिला है जिनके हातों ये सुप काम हुआ है उन सब का धन्यवाद करता हूं और आजनी प्रधान मुंत्री जी का विशेश रूप से धन्यवाद करते हुए कि उत्राखंड की देवतुले जन्ता की तरफ से कि देश बनाने के दिसी सफे इसको भेजेंगे और जल्दी महामहीम रास्कती जी के जएसे हमको सुपर्टी प्रापत हो जाएगी तो हम इसको कानून की रूप में राझ्य के अंदर लागू करेंगे और राज्य में लागू करने के लिए जो ज़रूरी व्यूस्ताय है इतने दिनों में ह अच्वारकान शीमिनूर शीयर पुषकर सिर्शिखामी धानी कि अशीयर का।ब अगार स्कि diminasy toimें के टुश तुरब बिए बहुंच जा ओ단 हम जोत्रों खुज़ एस्ज इंड़ कलसे धंपरों। अब्रेकान प्रॉफ प्रॉच मेरे बेज़ एल इस देजर आशनों जार इस लाह सब्सक्राइब कर जोड़ी और इस त। अवार्व देंग प्रॉच बारीम औरानोंड्सीड का बर्ला मिला झालि राजमा ओंधि अध धनल कुन बहुंझ अंटीड़ स्कृचिन विध लाह स and what UCC states about that in Uttarakhand now? Well, Akshita, first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time, for several years, it's been debated as to whether or not India should have UCC. In fact, it wasn't very long back when we ourselves in Democratic Newsroom were debating as to whether or not India is ready for UCC. But what was repeated time and again was that UCC, there's no draft also available. So what is the question being asked? Now, not only is there a draft in place, but Uttarakhand has officially enacted it as a law. As soon as it gets the assent, it will be enacted as a law. So it's a big, big breakthrough in the promise that has been given by the BJP time and again that they are going to bring in a uniform civil court for the entire country. Not for the entire country yet, but yes, for Uttarakhand it has been brought in. But now talking about live-in relationships, it's one of the four main aspects that the Uttarakhand UCC deals with. Along with live-in relationships, there are also aspects of marriage, divorce, as well as succession that are mentioned in the bill. There are some very stringent measures that have been put in place regarding live-in relationships where any couple who is entering into a live-in relationship in Uttarakhand will have to get it registered with the local authorities. In fact, the records are also going to happen with, going to be with the police and not just when they are entering into a live-in relationship. Even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that, they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order before those steps can be taken. And that's what there's been a lot of discussion about, about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy, one's personal life. Thanks very much, Nalini, for joining us. Uttarakhand Assembly, after detailed discussions, has now officially passed the Uniformed Civil Code. It's now a reality in the state of Uttarakhand, the first state to go ahead and implement UCC. So now, history being made in the state of Uttarakhand after a discussion. Remember that the bill was tabled yesterday by Chief Minister Pushkar Singh Dami. And now, after detailed discussions, it's been passed by the State Assembly. So UCC becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of Uttarakhand. We've been getting you details also of what kind of provisions come into effect here. But the Chief Minister has repeatedly been saying that this is history that's been created on UCC in Uttarakhand. Let's cut across to the Chief Minister's reaction. Let's cut across the situation of the Battle of UCC in the state of UCC. We've got the blame in the state of UCC in the state of UCC. This is the event of an ud उत्र है हमारे समिधान सिल्पियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान बनाया था देव भूमी उत्राखन से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है धरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्षा के साथ कि हम इस दिसा में आगे कि अने राज जी भी इस दिसा मा आगे बड़ें आगे बड़ें आगे इस दिसा में आगे बड़ें Okay, I'm gonna cut across to my colleague Ashutosh Mishra who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out Okay, I'm gonna cut out Okay, so that's Ashutosh reporting for us from Tehradun where he's showing us a sense of the celebrations BJP leaders celebrating the fact that a common law now on marriage, on divorce, on property, on inheritance has now passed the assembly test in Uttarakhand It was expected that it would sail through easily and that's exactly what's happened and that makes Uttarakhand the very first state to go ahead and implement UCC It's led to a lot of speculation that perhaps many other states will now follow suit, that many other BJP rule states in particular will now start their conversation, start pushing forward Steve rolling ahead with their plans to introduce UCC And considering that it's something that's also mentioned to the BJP manifesto, is this now going to set the ball rolling for a nationwide UCC as well, something for which there have been multiple indications a committee has also been set up Of course, if you talk about the uniformed civil code as well, that has been passed in the assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the assembly Let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs Ashutosh Mishra in just a bit to get you those updates of what's really playing out there, but you can hear the celebrations around Ashutosh Mishra as well So the nod has been given now to the UCC, a uniform civil law being put in place for all communities within the state And live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand assembly These are BJP MLAs, who you can hear chanting, raising slogans Even yesterday when the bill was tabled, there were slogans of Jai Shree Ram, Bharat, Mataki Jai, they were raised by BJP MLAs, all of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhani Who's been working on this for the last many many months, been actively a part of drafting the UCC as well The uniformed civil code suggestions and with regards to you know the directives that are put in place There's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins But we'll get to that in just a bit I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast Ashutosh, celebrations breaking out The BJP is fulfilling that big promise in Uttarakhand Well, the Uttarakhand has created history And while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the assembly Arvind Pandey, one of the BJP MLAs from Uttarakhand, is joining me here in the broadcast What a big day is for the Uttarakhand and what do you think? What do you think? Like you always say that you have to give water from the country from here So, the law of the country is also for the whole country So, the law of the country is also for the example of this country What do you think? What do you think? अब सुरह निकलनी चाहिए इसे हिमाले से नई गंगा निकलनी चाहिए हंगामा खाड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी कोशी से हालाद बोदनने चाहिए इसी कड़ी में बाबा भीम्राव अम्मिटकर जीने सप्रा देखा था और संविधान बनाया था उसको आज तक की सर्कार उन्हें नहीं किया आज मोधिशी के नत्रत्रों में उनके आपसरबास से उत्राखंट के सरकार पुष्टा सिंधामी के नत्रत्रत्वाली सरकार ने यूशी सी को लागू किया है और ये देश के लिए पुरे मोडल बनेगा बहुत खुशी की बात है मैं पुरे पांडे जी लेकिन सीम ये कह रहे थे कि देखिए हम बात में उनको शामिल करेंगे क्या इंतजार किया जा सकता था कि एक बार सबके लिए नियमावली तय हो जाए सबसे चर्चा हो जाए लेकिन साथ साथ आभ विल अलसो शो यूद लाइव इमिजेस अप दी सेलिबरेशन राइट आपका मोटने हूज नंबर भी डोल ना गाला जी अर्विन पांडे जी प्रैक्ति गलत हो सकता है लेकिन लेव इन एक इलेसंसिप के माधियम से जो नवजात बच्चे पैदा होते हैं उनका दोस्त क्या है उनको सहीवे कानून में उनको सम्मान देना क्या गलत है इसको भी स्टेट हो लागू कर शक्ति है उसी करीम उतका घंडर ने काम किया है बधाई की पात रहें right Mlai, several issues, where the — they had their own apprehensions. All issues were raised, everything was discussed and deliberated but at large with the thumping majority with the slogan of Jayshir Ram, the bill has been passed by Uttarakhand Assembly and remember several BJP Rules states have been saying that we are keeping a very close eye on this bill and how it is going to be implemented and since Uttarakhand has already made an example — the history has created — it will also give a blueprint to करें गूर dachteर अजल्साब करें अबिस अप्रकोन हो में गेशिक प्रप्राइब इस नहीं हो सी विर्फ़ फमयर अच्पापट को अच्पाटरा इसु अच्पाटेरी आपर। अच्पसंध उन्हें लगाने इस पूस्ट और। कि अच्पस्ट अच्पस्पाट ने बोत्स वें हैं इन आपट। वे वोपकर्षाएंगा रोड़ रापूजी जारी जोनीजू औरोड जारेजिक लिए आवे घारीज आपकूश्यू, इज़ आश मिजय काणिक टार रखेंगे लिएखा टोर आपकूश्यू, प्रुप्सूंधा टनावड़े जानावे जाहन मेंजाओेमान हैं तंट प्रू ही जब देरो बेरेन लीज वेपे पर एंग टेरोब्स ही जब पून है वार्टी जब ड़ी कि आप प्रिफ निर्फ की कि जाप एंडेरी है का बिग। किस्टोम को अज़ियु वह स्विजल स्ट प्रिफूर है प्रिफिश नगापन कि आप स्टेशि कि विए रिट게झ मेंसेता के शेंड़ी स्ट प्रिफ के बिए खूंध रगाव। अबिस्टेट विजट उपसके एसमेदारी हैं, मुझेड फेज़ लिपड़ीट की परिफ्तर विजट चैट है, कि अज़ मांध की बिल्ट मांध की से अथिजू और फुट नंदीध। अज्यारी प्राइब सिर्फ आप्राइब, अणिए प्रॉदा. अजहती ए नहितला करदो फोली जारे दिसमेड जाखिवा सब्सक्राइब कर दिक परनेघंट है लुट प्रॉर्परा पाम।一次 फिरॉब धोजाफिए झापिपों यूजाब कर दिस विरॉब कर दिस प्रही तो दिस पर जागा है तो अए इन वाहर है धिस प्रॉब अधकिन कर दो पिए लिए बाइड बाइड कर दो थे रूपाद एक अगार्टे जब वार्ड गड़िए तेहरी मला है सब्सक्राइड प्रफ अजिए अग। टीए तो उपर दो टो ट्रॉप टॉटेस्ट टॉट अग अग।ट्स अग। घुट्सर टॉट्टेटर्व के अंग। पूजय शब्यूच्टा मेंratic खुम्हार्य पूम्हार्य जाज झाल करफ दोच्ब में तुच्राच क pouco थिए अज़ा मेंने पुम्हारो अबारग माता की to the people of the state सबसे पहले तो मैं अपने मेडिया के सभी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूं कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो दिन संकल्प लिने का दिन था 12 फरवरी 2022 और तब से लेकर आज जब यह विधैक के रूप में पारित हो गया है विधैक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सयोग और इसको जन जन तक पहुँचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के मार्जम से हुआ है आज का ये दिन उत्राखंड के लिए बहुत विशेश दिन है आज देव भूमी के अंदर देव भूमी की इस विधानसवा ने आज ये विशेश विधेयक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को प्रतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उठती रही थी जो बरसों बरसों का इंतजार था वो देव भूमी उत्राखंड क के सभी सदस्यों का सभी अपने सभीयों का धन्यवाद करता हूं और विशेश रूप से उत्राखंड की देवतुल्य जन्ता का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनके कारण से ही उनके आसिरवाद से ही उनके समर्थन से ही और उन्हों को हम पारिद कर पाएं इसके साथ मैं हमारे देश के यह सबस्वी प्रधान मंत्री आजणी नरेंद्र मोदी जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनकी प्रेणा से उनके मार्दसन में हमको आज ये विदहेग राज जी की विदान सब्सक्राइब करने का अउसर मिला और उनके मार्दसन में हमने काम किया हमको उनी से प्रेणा मिली एक भारत बारत का जो उनका संकल्प है उसी संकल्प को अपनी प्रेणा मानते हुए हम आगे बढ़े और आज इसको विदहेग के रूप में पेरिद कर पाए आजणी प्रध प्रफान मंत्री जी यहां आये थे उन्होंने भी हमारे जब हमने इस बात को रखा था हमारी पार्टी में रखा था उन्हीं के मार्दसन में रखा था यह कानून सबको एक तरह से समानता का कानून है सबकी एकता का कानून है सबका समान अधिकार का कानून है यह इसके बार आज और कल जो दो दिन विधानसवा के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीजां इसपस्ट हो गई है कि ये कानून हम किसी के खिलाप नहीं लाए हैं ये कानून किसी के बिरूद नहीं है बलकि ये उन माताओं बहनों बेटियों के लिए जिनके जीवन में कई करूतियों के कारण से कई बार असमानताओं के कारण से उनको अनेक कस्टों का सामना करना पड़ता था अनेक बार उनको यात्माओं का सामना करना पड़ता था उनका आत्मबल कंजोर होता था उनके आत्मबल को मजबूत करने का काम उनको उत्थान की ओन ले जाने का काम उ इविन रिलेस्टिंसिंग जैसे जो अनेक महत्रपूर्ण विसें उन सभी विस्यों को इस कानून में सामिल किया गया है और लगवग दो बर्सों के इस कालखंड में लगवग 12 फरवरी 2022 से हमने जब इसका संकल्व लिया था उत्राखंड की देवतुले जंता के सामने रखा था उसके बाद हमने कमेटी का गठन किया था ड्राफ्ट बनाने वाली कमेटी उन कमेटी के सदस्यों का भी मैं उनका भी दिल से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उन्होंने विभिन बर्गों के बीच में जाकर उस कमेटी ने काम किया विभिन धार्मिक संगठनों के लोगों से भी बात की उन्होंने जंजातियों के बीच में जाकर भी बात की अनेक अनेक संगठनों से बात की और लगवक 10,000 लोगों से कमिटी ने प्रत्यक्ष रूप से संबाद किया और 2,00, 33,000 के लगवक लोगों के बिचार इसमें लिए सुझाओ लेकर और 45 बड़े जन संबाद के कारिकरम किये दिल्ली में भी कारिकरम किया और जो ड्राफ्ट बनाया उस ड्राफ का हम्रें आकलं किया हुमारी मंत्री परिशद में उसका आकलं किया और उसके बाद उसको विधांसवा में बिधे रूप में परस्थी किया आज यह बडे हैट पारित हो गया है और मैं देव्चुमी उत्राखण की कि देवतुन्य जंता का धन्यवाद करना चाहताँ हूं विधान सवा के सभी सदस्यों का जिन्नोंने इसमें सहवागी होने का जिनको यह अउसर मिला है जिनके हातों यह सुपकाम हुआ है उन सबका धन्यवाद करता हूँ और आजनी प्रधान मंत्री जी का विशेश रूप से धन्यवाद करते हुए कि उत्राखंड की देवतुल्य जंता की तरफ से कि देश बनाने की तरफ उत्राखंड आगे बड़ा है उत्राखंड ने तो हम इसको कानून के रूप में राज्य के अंदर लागू करेंगे और राज्य में लागू करने के लिए ज़रूरी व्यूस्ताय हैं, इतने दिनों में हम उन ब्यूस्ताओं को भी सुनिशित करने का काम करेंगे, अंतर में मैं आप सब का भी धन्यवाद करता हूं, बहुत करने के लिए ज़रू करेंगे और लागू कर लागया गया है, बढ़ लागू कर लागया है, इतने की साथ? to several other states and thereby nationwide as well. I want to bring in now our legal editor, Nalini Sharma also to kind of explain to you what the Uttarakhand Civil Code actually does to the current laws in place. Nalini, there's of course a lot of talk about what this does to marriage, to property and of course equal laws, same laws for all communities in the state. Let's focus of course on the one issue that everyone's been talking about, about living relationships and what UCC states about that in Uttarakhand now. Well Akshita, first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time, for several years it's been debated as to whether or not India should have UCC. In fact it wasn't very long back when we ourselves in Democratic Newsroom were debating as to whether or not India is ready for UCC. But what was repeated time and again was that UCC there's no draft also available so what is the question being asked? Now not only is there a draft in place but Uttarakhand has officially enacted it as a law. As soon as it gets the assent, it will be enacted as a law. So it's a big, big breakthrough in the promise that has been given by the BJP time and again that they are going to bring in a uniform civil code for the entire country. Not for the entire country yet, but yes for Uttarakhand it has been brought in. But now talking about living relationships, it's one of the four main aspects that the Uttarakhand UCC deals with. Along with live-in relationships there are also aspects of marriage, divorce as well as succession that are mentioned in the bill. There are some very stringent measures that have been put in place regarding live-in relationships where any couple who is entering into a live-in relationship in Uttarakhand will have to get it registered with the local authorities. In fact the records are also going to be with the police and not just when they are entering into a live-in relationship. Even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that, they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order before those steps can be taken. And that's what there's been a lot of discussion about, about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy, one's personal life. Thanks very much Nalini for joining us. Uttarakhanda Assembly after detailed discussions has now officially passed the Uniform Civil Code. It's now a reality in the state of Uttarakhanda, the first state to go ahead and implement UCC. So now history being made in the state of Uttarakhanda after a discussion. Remember that the bill was tabled yesterday by Chief Minister Pushkar Singh Dami and now after detailed discussions it's been passed by the state assembly. So UCC becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of Uttarakhanda. We've been getting you details also of what kind of provisions come into effect here but the Chief Minister has repeatedly been saying that this is history that's been created on UCC in Uttarakhanda. Let's cut across to the Chief Minister's reaction. This is a great country that Uttarakhand has received its value. And in which way Bharat is a very big country and a great country will come to us and the state of Uttarakhanda. I will have a strong country that we were and we all have and we all have and I will have that our country could be a strong country as we all will be and because the उत्राखंड की देवतुल्य जलता का प्रत्मी होने के कारण मिला और मैंने पहले कहा कि ये सामान्य विध्यक नहीं है बलकि एक भारत की एकात्माक्ता का सूत्र है हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान मनाया था देव भूम्नी उत्राखंड से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है तरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्छा के साथ कि हम इस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं देश के अने राज जी भी इस दिसा में आगे बढ़े हैं okay I'm gonna cut across to my colleague Ashutosh Misha who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out okay yeah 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 तरह प्रुब कि जैसे जश्वाद विधान सभा जहां पर आज उत्तरा खंड इतिहास रचा है तो पूंद तहरा दून में उठिवुक विधान सभा के बाहर यह विधान सभा है और मैं उसी जगे पर हूं विधान सभा में जहां अंदर कानून पास हो रहा था और जैसे ही वो नारे बादी के साथ जैश्राम का उद्गोश्च हुआ और यह प्रस्ता उसके बाद पारिश्वा तुनन में बाहर आये डिखाने के लिए कैसे यहां पर आज कम से कम इसी celebration से कम मौका नहीं है अजया अजया लगा में अजया पर जाछूआने के लिए जाए जाहां बादी स्टाइए बजया अजया अजया थाज़ एको ऑन झाल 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 द लूब यह पो बाद नहीं है the Assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the Assembly let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs Ashutosh in just a bit to get you those updates of what's really playing out there but you can hear the celebrations around Ashutosh as well so the north has been given now to the UCC a uniform civil law being put in place for all communities within the state and like images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand Assembly these are BJP Emily's who you can hear chanting raising slogans even yesterday when the bill was tabled there were slogans of Jai Sri Ram Bharat Mata ki Jai that were raised by BJP MLA's all of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhani who's been working on this for the last many many months been actively a part of drafting the UCC as well the uniform civil code suggestions and with regards to you know the directives that are put in place there's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins but we'll get to that in just a bit I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast Ashutosh celebrations breaking out the BJP of fulfilling that big promise in Uttarakhand well the Uttarakhand has created history and while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the Assembly Arvind Pandey one of the BJP MLA from Uttarakhand is joining me in the broadcast Ohh को लग रहा है वो दिन आज हैं वो चुकी थी पीर अब सुरह निकलने चाहिए इसे हिमाले से नहीं गंगा निकलने चाहिए भंगामा खाड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी कोशिश हालात बहुत दलने चाहिए इसी कड़ी में बाबा भीम्राव अमिटक जेने जो सप्रा जा है और यह देश के लिए पुरे मोडल बनेगा बहुत खुशी की बात है में पुरे पांडे जी लेकिन यह देखे विरोध था कंटेंशन को ले करके कि भई इसमें आप जो है पुलिस भेज रहे हैं आप जो है बेडरूम में पुलिस पहुचाना चाहते हैं जन जातियो देखा जाएगा और पूरे देश के लिए ब्लूप्रिंट बनेगा पुरे देश के लिएक मॉडल है और मैं चाहता हूँ सुप्रिम कोट का भी आदेश है कि यूची सी पुरे स्टेट कोई सभी स्टेट हो लागू कर सकती है उसी करी मुट्रा घंडर ने काम किया है बदाई की पात रहे लुच की अरभी आदेशने बने पात तुम्रादेश मॉच गूच्टर पूर्य है यूट बनेज्विय खूरे नाव सफ पूर जिस की अटेशने नॉच्ट तेशियोच अपूर्य आट वह दिए नूच्टेशने के लिए अब्राइब सेस्ट अप्राइशन अबनाजन, आड़ वे वे रही हैं टिस्लिबर इस बीजिए अप्राइबसर चैर अन हम आपने अजिए कर दिए बीजिए हूं ट्ष टा बैजिए ग्यांडल ऑ्रकारशन कर इंपना अजिए अप्राइबस। प्रवप कर सकत्ड कर एंगी पिंए उन्वीट इन आगज प्राव कलने पोचाने प्राव कर एंग पिपर आट कर बार्व पूर आज तो पिल कर झाल में यह कोड़ब ऑन जो वो वो अज़ दो और वो गुवर गिए अज अप्नातरी विए ओर इन्टी अज़ित यूज विए और अज जे टाइन एग आस्पlar को मिएचे ज़ी में आखिए प्रेश्टिंस कर्या लुझर के जाते है कि अजय करेंश कि लूंग और इंट भूस अश्टीर हार आखिए कि विपन प्रेशरी जोस्टित प्रेसुर्य करट पर हें कि तो रिपिन वेमेंगे स बीकार्टी अप्राइश्य। प्रशहें प्रेरशी एपना प्रिया। ऍधुरा थुस्तेक प्रंग चaks बिगान सभाबार्ष काले तेड़ा , ते डिक नहीं का तेंडिक ढ भीज़पी टेसे एंफेच्वेस कि वे बीज़ गुट्वीज चांशा बैजल गुट्वारा कर शाषकार भीज़प युट्रा कर रहा पाज चाषब लिज़सेएं लुट्वार कर भीज़ अंधापना भीज़पी और मनें लूकर दोप्रिगे डिặ!!! जो आज उतना प्रोलिम एा परीजस्टी यॉ जबूट भ्यलीं ने भी छोन इसेड One सstबूष थार प्रृठम अ connection के तो इस बूलोग हों की वेंवाध्राटें सब्सेट मॉ heter गिंडूंप प्सेदों अज़े आप्रोशटास ने प्रोवधिने वाल ने पूल थे टेज़ एंगरेटेटीटीज रेट टूटल राफ बेंस्ट एंग अकरदी बॉदिटा एंगरेटीज एंगरेट एंगरेटीज रिए इन लुग यह अल्ग भास्रे टुट्टर अट्रॉट्ट्टर अट्टॉट पुझ लुग। the people of Uttarakhand and that they fulfilled a promise made to the people of the state. प्रशाम्तो यह थोड़ा प्लीज सबसे पहले तो मैं अपने मेडिया के सभी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूं कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो फरवरी 2022 और तब से लेकर आज जब यह विद्हक के रूप में पारित हो गया है विद्हक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सहयोग और इसको जन जन तक पहुंचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के मार्दम से हुआ है आज क यह दिन उत्राखंड के लिए बहुत बिसेश दिन है आज देव भूमी के अंदर देव भूमी की इस विद्हक बिद्हक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को प्रतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उठती रही थी जो बरसों बरसों का इंतजार था वो देव भूमी उत्राखंड के अंदर इसकी शुरुवात होई है और विद्हक सवा के अंदर आज इसको पारीत किया गया है इसके लिए मैं उत्राखंड विधान सवा के सभी सदस्यों का सभी अपने सहीवग्यों का धन्यवाद करता हूं और विशेश रूप से उत्राखंड की देवतुले जन्ता का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनके कारण से ही उनके आसिरवाद से ही उनके समर्थन से ही और उन जहीता का जो एक्ट है जो विध्यक है उसको हम पारिद कर पाएं इसके साथ मैं हमारे देश के यह सबस्वी प्रधान मंत्री आदनी नरेंद्र मोदी जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनकी प्रेणा से उनके मारदसन में हमको आज यह विध्यक राजी की विधान मिली एक भारत स्रेश भारत का जो उनका संकल्प है उसी संकल्प को अपनी प्रेड़ा मानते हुए हम आगे बढ़े और आज इसको विध्यक के रूप में हम पेरित कर पाएं आजनी प्रधान मंत्री जी के मारदसन में उत्राखंड मैं समान नागरिक सहिता का जो आउसर है चुकि चुनाओं के वक्त आजनी प्रधान मंत्री जी भी यहां आये थे उन्होंने भी हमारे जब हमने इस बात को रखा था हमारी पार्टी में रखा था उन्हीं के मारदसन में रखा था यह कानून सबको एक तरह से समानता का कानून है सबको एक रूपता का कानून है सब का समान अधिकार का कानून है या इसके बारे में अलग-अलग लोग अलग-अलग बातें कर रहे थे लेकिन सारी बातें आज और कल जो दो दिन विधानसवा के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीजां इसपस्ट हो गई है कि ये कानून हम किसी के खिलाप नही हैं बलकि ये उन माताओं बहनों बेटियों के लिए जिनके जीवन में कई बार कुरूतियों के कारण से कई बार असमानताओं के कारण से उनको अनेक कस्टों का सामना करना पड़ता था अनेक बार उनको यात्माओं का सामना करना पड़ता था उन करूतियों के कारण से उन मात्रशक्ति के भी हित्में इस कानून में जहां बिवहा तलाक गुजारावद्टा उत्रादिकार लीविन रिलिशिंसिंड जैसे जो अनिक महत्वपूर्ण विस्य हैं उन सभी विस्यों को इस कानून में दिल से उनका दन्य बहुंचाट करना चाहता हूं उन्होंने विविन बर्ग लोगों से भी बात की उनोंने जन जातियों के भीच में जाकर भी बात की और लगवाक दस लोगों से कमिटी ने प्रत्यक्ष रूप से संबाद किया और दो लाट तैतीस हजार के लगवक्त लोगों के बिचार इसमें लिए सुझाव लेकर और तैतालीस बड़े जन संबाद के कारिकरम किये दिल्ली में भी कारिकरम किया और जो ड्राप्ट बनाया उस ड्राप का हमन मैं देवभूमी उत्राखंड की देवतुले जनता का धन्यवाद करना चाहता हूं विदान सवा के सभी सदस्यों का जिनोंने इसमें सहवागी होने का जिनको यह अउसर मिला है जिनके हातों यह सुप काम हुआ है उन सब का धन्यवाद करता हूं और आजनी प्रधान मुंत कि हमने इसको यहां पारित कर दिया है यहां एक्ट बना दिया है महामहीम राष्टपती जी के यहां इसको भेजेंगे और जल्दी महामहीम राष्टपती जी के यहां से जैसे हमको स्विक्रती प्राप्त हो जाएगी तो हम इसको कानून के रूप में राज्य के अंदर ला मेरा प्रिज्ट का फूद्टी शेयरा है, ने जायको जायका टोप्ड का लायका है, इसके इसका है? and thereby nationwide as well. I want to bring in now our legal editor Nalini Sharma also to kind of explain to you what the Uttarakhand Civil Code actually does to the current laws in place. Nalini, there's of course a lot of talk about what this does to marriage, to property and of course equal laws, same laws for all communities in the state. Let's focus of course on the one issue that everyone's been talking about, about living relationships and what UCC states about that in Uttarakhand now. Well Akshita, first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time, for several years it's been debated as to whether or not India should have UCC. In fact it wasn't very long back when we ourselves in Democratic Newsroom were debating as to whether or not India is ready for UCC. But what was repeated time and again was that UCC there's no draft also available so what is the question being asked. Now not only is there a draft in place but Uttarakhand has officially enacted it as a law, as soon as it gets the assent it will be enacted as a law. So it's a big, big breakthrough in the promise that has been given by the BJP time and again that they are going to bring in a uniform civil court for the entire country. Not for the entire country yet but yes for Uttarakhand it has been brought in. But now talking about live-in relationships it's one of the four main aspects that the Uttarakhand UCC deals with. Along with live-in relationships there are also aspects of marriage, divorce as well as succession that are mentioned in the bill. There are some very stringent measures that have been put in place regarding live-in relationships where any couple who is entering into a live-in relationship in Uttarakhand will have to get it registered with the local authorities. In fact the records are also going to happen with, going to be with the police and not just when they are entering into a live-in relationship. Even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order before those steps are going to be done. And that's what there's been a lot of discussion about about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy, one's personal life. Thanks very much Nanani for joining us. Uttarakhand Assembly after detailed discussions has now officially passed the Uniform Civil Code. It's now a reality in the state of Uttarakhand. The first state to go ahead and implement UCC. So now history being made in the state of Uttarakhand after a discussion. Remember that the bill was tabled yesterday by Chief Minister Pushkar Singh Dami and now after detailed discussions it's been passed by the state assembly. So UCC becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of Uttarakhand. We've been getting you details also what kind of provisions come into effect here but the Chief Minister has repeatedly been saying that this is history that's been created on UCC in Uttarakhand. Let's cut across to the Chief Minister's reaction. In the state of Uttarakhand we got through and we have seen the UCC in the state of Uttarakhand. और देव भूमी से देश को दिशा देने का आउसर इस सदन के प्रतेक सदस्यों को आज उत्राकन की देवतुल्य देलता का प्रत्मी होने के कारण मिला और मैंने पहले कहा कि आकि ये सामान्य विध्यक नहीं है बलकि एक भारत की एकात्माक्ता का सूत्र है हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान बनाया था देव भूमी उत्राखन से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है दरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्षा के साथ कि हम इस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं देश के अन्य राज जी भी इस दिसा में आगे बढ़े हैं Okay, I'm gonna cut across to my colleague Ashutosh Mishra who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out. में और वो सब यहां इकटा हुए थे कि जैसे कानून पास होगा उसके तुरंद बाद मिठाईया बाटी जाएक और इसलिए आप देख रहे हैं कि जो है मुकुट से ले करके पकड़ी माला गंशा सब कुछ ले करके यहां पर आए गया मैं देहरादून में ओ ठीक विधानसभा के बाहर ये ये विधानसभा है और उसी जगे पर हूँ विधानसभा में जहां अंदर कानून पास हो रहा था और जैसे ही वो नारेबादी के साथ जैश्राम का उद्गोश हुआ और ये प्रस्ता उसके बाद पारिश्वा तुरं ओर जैसे हां आर उुदे ठीक वे जा हुंटी और रहें जा क्रूझा टेंसे हां ये ये विधान सम organized the recent last has l अज्रकांट लेफ्ट एष्ट एट एट एंपूरेट जए घूरेट जा टो जाट लुटे जा ट değं पूल वाल ऐसी कियो एकी तूल कि बगाश किले एक बनौ। पूता हो एंड़ देटे की इंट्रेज को एंसाइब लुजी कि जैने की में वेशिग मनिधे पज़ से बूलान खीनिट ओीनिज गजी जरत जिचा साओ्ता में ग भूज से लएफ घजाने च्साओब जाके जरत ऊ flagण पापित एंटांसwhousraw थे को एंसबos जोती को इन 캐ively Assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the Assembly let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs Shutosh in just a bit to get you those updates of what's really playing out there but you can hear the celebrations around Ashutosh as well so the north has been given now to the UCC a uniform civil law being put in place for all communities within the state and live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand Assembly these are BJP Emily's who you can hear chanting raising slogans even yesterday when the bill was tabled there were slogans of Jai Sri Ram Bharat Mata ki Jai that were raised by BJP Emily's all of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhani who's been working on this for the last many many months been actively a part of drafting the UCC as well the uniform civil code suggestions and with regards to you know the directives that are put in place there's been a lot of talk particularly on living relationships and the registration on live-ins but we get to that in just a bit I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast celebrations breaking out the BJP of fulfilling that big promise in Uttarakhand well the Uttarakhand has created history and while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the assembly Arvind Pandey one of the BJP MLA from Uttarakhand is joining me in the broadcast which is the first time of the day in the broadcast which is the first time of the year to come in the broadcast. चाहिए इसी कड़ी में बाबा भीम्राव अमेट तक जो सपना देखा था और संविधान बनाया था उसको आज तक की सरकारों नहीं किया आज मोदी जी के नत्रत्रों में उनके आफ्रबाद से उत्राखंट के सरकार पुष्टा सिंध्धामी की नत्रत्रत्रों सरकार ने यू पुलिस पहुचाना चाहते हैं जन जातियों को एक्जम्चन दे रहे हैं एक समान कानून नहीं है लेकिन सीम ये कह रहे थे कि देखें हम बात में उनको शामिल करेंगे क्या इंतजार किया जा सकता था कि एक बार सबके लिए नियमावली तैय हो जाए सबसे चर्चा हो प्रेक्ति गलत हो सकता है लेकिन लेवीन रिलेसंसिप के माध्यम से जो नवजात बच्चे पैदा होते हैं उनका दोस्त क्या है उनको सहीवे कानून में उनको सम्मान देना क्या गलत है इसको भारतिय जंदा पार्टी ने किया जो अपने अपने एतियासिक गला है एक पार्टी मोरत का घंडर ने काम किया है बधाई की पात कहा है लिगदे से अप्रफ़ने के बचान के बच new दो खंड परेंश अध्यूस अवे स्पीन के बूस्त ओर्टी ने किया एक ए्योझाल स्वेल यू का बच्प्राखन ऑ्यूस अपने। सकत हम Lucy is just on the edge of the lopsa by election of course, the opposition, OSC and several other Muslim organisations have also been taking an issue that how on the edges of the election, such kind of bill is being passed, but clearly of course this is going to give edge to the BJP when they will go to ... Remember from Janshaang the agenda that, they have been saying that article 370 needs to go and uniformed on civil court needs to come. So they will now go with the people, some exact example chain. अजय बिध लिख अश्राप्ण ए इंपने तुक्राइब चेज्ट टार्प्राइब एन कि इन प्रश पूर्फटाइब अश्रप्राइब प्रफियं में इन का इन कि एस लूर्ट जया का विपश्राइब जिस्कूर अजुपारा अचिक एपनित एुबडल इस इन का अपर there was voting on the select committee agenda which was proposed by the opposition that they wanted to send it to the select committee and have a deliberation at least for a month and then bring it to there was no opposition to the uniform civil court bill rather there was demand from the opposition to send it to select committee and let there be more and more deliberation there could be some contention apprehension and that need to be addressed especially on the issue of why the uh you know the scheduled tribes have been exempted responding to that the chief minister said because they have their own tradition their customs and that is a preserve and of course even we have spoken to them they are on board and there will be more and more reforms in coming days and happening but meanwhile you see every everything here BJP workers supporters right at the main gate of so there was no resistance there was no opposition to the bill at large but in fact on the first day fact yesterday when the session started uh the opposition uh mlas including the independent they did protest and wanted time to keep on the other critical issues of the state but at large with the coming majority the bill has been passed a promise that was made in the BJP manifesto in the 2022 assembly elections in Uttarakhand which is why you're seeing the kind of celebrations there with the BJP saying we've fulfilled that big big promise and the BJP of course is maintaining that this is history that's been scripted essentially in Uttarakhand and there's already a lot of buzz Ashutosh about other BJP rule states also following in a similar narrative following the footsteps of Uttarakhand and especially uh Gujarat and um and Assam these two chief ministers have already said that we are keeping very close eye on these uh the bill especially and also how it is going to be implemented and clearly the BJP rule state will take a cue from Uttarakhand and the bill those have been draft remember this 182 piece draft with several volumes that consists nearly more than 700 pages so all everything will be studied by in fact I was speaking to Kishoreupad that the Tehri MLI said several states have already approached us and we are providing them all the volumes details 182 pages of the total draft they'll study it and accordingly looking at their demographic structure and the uh okay Ashutosh we're going to come back to you we're cutting across live to the Uttarakhand chief minister school for the Uttarakhand chief minister for the Uttarakhand chief minister यह अजिक विद्ट ते पर से अगय काँ प्रॅट को अजये अजये विद्ट प्रेस्टों में टोड़ एंप इस पांगे लिडाख भी जा सिर्ट कर दिजिए, फस्ट कर देंद उटра कंट विद्ट पर को अ अजिए दिए अजये काट दिए टो विद्ट कर दिए खिद्ट आपने अपने अपने लिडिया के सभी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो दिन संकल्प लिए का दिन था बारह फरवरी दो हजार बाईस और तब से लेकर आज जब ये विधैक के रूप में पारित हो गया है विधैक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सहयोग और इसको जन जन तक पहुंचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के माध्यम से हुआ है आज का ये दिन उत्राखंड के लिए ब देव भूमी की इस विधानसवा ने आज ये विशेश विधेयक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को प्रतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उठती रही थी जो बरसों बरसों का इंतजार था वो देव भूमी उत्राखंड के अंदर इसकी शुरुवात धन्यवात करता हूं और विशेश रूप से उत्राखंड की देवतुले जनता का धन्यवात करना चाहता हूं कि उनके कारण से ही उनके आसिरवात से ही उनके समर्थन से ही और उन्होंने जो हमको सरकार्मा आने का मौका दिया उसके कारण से ही आज हम ये कानून मना पाए सम को हम पारिद कर पाएं इसके साथ साथ मैं हमारे देश के यह सबस्वी प्रधान मंत्री आज़नी नरेंदर मोदी जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनकी प्रेणा से उनके मारदसन में हमको आज यह विधैक प्राज जी की विधान सवा में पारिद करने का अवसर मिल और उनके मारदसन में हमने काम क्या हमको उन्हीं से प्रेणा में ली एक भारत स्वेश भारत का जो उनका संकल्प है उसी संकल्प को अपनी प्रेणा मानते हुए हम आगे बढ़े और आज इसको विधैक के रूप में हम पेरित कर पाए आजनी प्रधान मंत्री जी के मारद इस बात को रखा था, हमारी पार्टी ने रखा था, उन्हीं के मारदसन में रखा था, यह कानून सब को एक तरह से समानता का कानून है, सब को एक रूपता का कानून है, सब की एकता का कानून है, सब का समान अधिकार का कानून है, यह इसके बारे में अलग-अलग बातें कर लेकिन सारी बात आज और कल जो दो दिन विधानसवा के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीज़ां इसपस्ट हो गई है कि ये कानून हम किसी के खिलाप नहीं लाएं ये कानून किसी के बिरूद नहीं है बलकि ये उन माताओं बहनों बेटियों के लिए जिनक कांप電ा करना परता था उन कुरूतियों के कारण से उनका आत्मवल कमजोर होता था उनके आत्मवल को मजबूत करने का काम उनको उत्ठान कींफ ले जाने का काम उनकी की सरवागिण उन्नती के लिए ये कानून हमने बनाया है यह सब बच्चों के भी हित में मात्र सक्ति के भी हित में इस कानून में जहां विवहा तलाक गुजारा भट्ता उत्रा दिकार लीविन रिलेसिंसी जैसे जो अनेक महत्रपूर्ण विसे हैं उन सभी विसेओं को इस क जब इसका संकल्व लिया था उत्राकरण की देवतुले जंता के सामने रखा था उसके बाद हमने कमेटी का गठन किया था ड्राफ्ट बनाने वाली कमेटी उन कमेटी के सदस्यों का भी मैं उनका भी दिल से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उन्होंने बिभिन बर्गों के बीच में जाकर उस कमिटी ने काम किया विविन्न धार्मिक संगठनों के लोगों से भी बात की उन्होंने जन जातियों के बीच में जाकर भी बात की अनेक अनेक संगठनों से बात की और लगवक दस हजार लोगों से कमिटी ने प्रत्यक्ष रूप से संबाद किया और दो ल मैं देव भूमी उत्राखंड की देवतुल्य जंता का धन्यवाद करना चाहता हूं विझान सबी सदस्यों का जिनोंने इसमें सहवागी होने का जिनको यह आउसर मिला है हम mाहु है जनके हाथों ये सुन्ध काम हुआ है उन सब का धन्यबाद करता हूँ और आजणी प्रधान मंत्रीजी का विशे सुरूप से धन्यबाद करते हुए उत्रालखड की देव तुल्ले जाएगी तो हम इसको कानून के रूप में राज्य के अंदर लागू करेंगे और राज्य में लागू करने के लिए जरूरी व्योस्ताय हैं इतने दिनों में हम उन ब्रॉष्टाओं को भी सुनिशित करने का काम करेंगे अन्त में मैं आप सब का भी धन्यवाद करता हूं बह खुच क सबस्सप्रम इस यजित हैं धर रामिंस्त मोधी और अजिए यज खेंगे इस कर दो प्रॉटिस यजुष ऑंगे कर आफ टा लागू कर आप ग्हांद के अर बहूं ने खिए अप्यू कान आप एन बहुष्टार कान के वार अन्ट इस जिए अगलाए रूश्दी also to kind of explain to you what the utrakhand civil code actually does to the uh current laws in place now lini there's of course a lot of talk about what this does to marriage to property and of course equal laws same laws for all communities in the state let's focus of course on the one issue that everyone's been talking about about living relationships and what ucc states about that in utrakhand now well akshita first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time for several years it's been debated as to whether or not india should have ucc in fact it wasn't very long back when we ourselves in democratic newsroom were debating as to whether or not india is ready for ucc but what is repeated time and again was that ucc there's no draft also available so what is the question being asked now not only is there a draft in place but utrakhand has officially enacted it as a law as soon as it gets the assent it will be enacted as a law so it's a big big breakthrough in the promise that has been given by the bjp time and again that they are going to bring in a uniform civil code for the entire country not for the entire country yet but yes for utrakhand it has been brought in but now talking about live-in relationships it's one of the four main aspects that the utrakhand ucc deals with along with live-in relationships there are also aspects of marriage divorce as well as succession that are mentioned in the bill there are some very stringent measures that have been put in place regarding uh live-in relationships where any couple who is entering into a live-in relationship in utrakhand will have to get it registered with the local authorities in fact the records are also going to happen with going to be with the police and not just when they are entering into a live-in relationship even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order and that's what there's been a lot of discussion about about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy one's personal life thanks very much for joining us utrakhand assembly after detailed discussions has now officially passed the uniform civil code it's now a reality in the state of utrakhand the first state to go ahead and implement ucc so now history being made in the state of utrakhand after a discussion remember that the bill was tabled yesterday by chief minister pushkar singh dhami and now after detailed discussions it's been passed by the state assembly so ucc becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of utrakhand we've been getting you details also what kind of provisions come into effect here but the chief minister has repeatedly been saying that this is history that's been created uh on ucc in utrakhand let's cut across to the chief minister's reaction it's the one of utrakhand ko is ka sawagya mila or this particular se bharat ek amara bhot bada deshi anne bhot bade pradesh the 2 2 2 3 4 का हम सब को एक इत्यास लिखने का और देव भूमी से देश को दिसा देने का आउसर इस सदन के प्रतेक सदस्यों को आज उत्राखन की देवकुल्य दिलता का प्रत्मी होने के कारण मिला और मैंने पहले कहा कि ये सामाने विध्यक नहीं है बलकि एक भारत की एकात्मात्ता का सूत्र है हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान मनाया था देव भूमी उत्राखन से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है धरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्षा के साथ कि हम इस दिसा में आगे आगे बढ़ रहे हैं देश के अने राज जिवी इस दिसा में आगे बढ़े हैं Okay, I'm going to cut across to my colleague Ashutosh Mishra who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out दोल नगाडों की ओर लिए चलते हैं जहाँ पर जश्ण चल रहा है नाच गाना महिलाएं पुरुष बड़ी संक्षा में और वो सब यहाई कटा हुए थे कि जैसे कानून पास होगा उसके तुरंच बाद मिठाईया बाटी जाएगा और इसलिए आप देख रहे हैं कि जो है मुकुट से ले करके पकड़ी माला गंशा सब कुछ ले करके यहाँ पर आए गया और सड़कों पर आप समझे पहले लोग कम थे लेकिन जैसे जैसे शाम मुझे लगा कि आज बोटिंग होगी उसके बाद यहाँ संख्या पढ़ने लगी और उसमें भी ज्यादा तर्संख्या जो है वो महिलाओं की ठीक इस तरफ विधान सभा जहाँ पर आज उत्तरा खंड इतिहास रच्चा है अजया जगे पर हूँ जहां अंदर कानून पास हो रहा था और जैसे ही वो नारे बादी के साथ जैसर राम का उद्गोश हुआ और यह प्रस्ता उसके बाद पारिज पॉआ तुरंट मैं बहर आए यह दिखाने के लिए कि कैसे यहाँ पर आज कम से कम किसी सेलिबरेशन से कम मौका नहीं है अंजना Okay, so that's Ashutosh reporting for us from Deiradun where he's showing us a sense of the celebrations. BJP leaders celebrating the fact that a common law now on marriage, on divorce, on property, on inheritance has now passed the assembly test in Uttarakhand. It was expected that it would sail through easily and that's exactly what's happened and that makes Uttarakhand the very first state to go ahead and implement UCC. It's led to a lot of speculation that perhaps many other states will now follow suit, that many other BJP rule states in particular will now start their conversation, start pushing forward. Steve rolling ahead with their plans to introduce UCC and considering that it's something that's also mentioned to the BJP manifesto, is this now going to set the ball rolling for a nationwide UCC as well? Something for which there have been multiple indications a committee has also been set up. Of course, if you talk about the Uniform Civil Code as well, that has been passed in the assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the assembly. Let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs. Ashutosh Mishra in just a bit to get you those updates of what's really playing out there, but you can hear the celebrations around Ashutosh as well. So the nod has been given now to the UCC, a uniform civil law being put in place for all communities within the state. And live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand assembly. These are BJP MLAs who you can hear chanting, raising slogans. Even yesterday when the bill was tabled, there were slogans of Jai Shri Ram Bharat, Mata Ki Jai that were raised by BJP MLAs. All of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhani, who's been working on this for the last many, many months, been actively a part of drafting the UCC as well. The uniform civil code suggestions and with regards to, you know, the directives that are put in place. There's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins, but we'll get to that in just a bit. I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast. Ashutosh, celebrations breaking out. The BJP is fulfilling that big promise in Uttarakhand. Well, the Uttarakhand has created history and while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the assembly, Arvind Panday, one of the BJP MLA from Uttarakhand, you're joining me here in the broadcast. How many days for Uttarakhand and what do you believe? As you always say that the country gives water from here, so the rule of the country will become an example of the whole country for you? How many days for Uttarakhand? We'll also show you the live images of the celebration right outside here or outside the Vidhan Sabha. All the BJP workers, supporters have come out in a huge number with Dole Nagala. Jee, Arvind Panday ji. Jee, Arvind Panday, what are you doing? प्राइए की पात रहे हैं? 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 कि अशतल कर थे सब्देज़ यूठरी लिग सब्फ़ाब कि अईप्राइब इस सम्वेट. इस इस किर्फिट है उरी एक्राराचान वर्भब अलज़ आश्राचार अवार आश्राचार टो रवारा वीज़ पीरिव ट्रॉम्स और बिविज रीपम मूल आश्राचार जार कि विजरेत पूल देप महीं आश्रा बिज़ा साज़ एंव इन पूलाबिव दोप्र आफ कर एक्यू, फृत्राखड कर दिए हो कि अजरत जा साथने लिए फदेड़ हो प्रवेज्ट ऐस फ्यास कि दो एक यूलि ऑट राफ्ट जास्ट पने विए लूल्यास कर दोदेखी झायो चेहर विए भा मैंड विए लूलिए इटूर प्रौर्थित हो बने कि यूल्यास्ट मुझे अब्सके में पोट इए सब्सक्राइए अब्सक्राइए कि अब्सक्राइए उनिन उन्दी और क्या फूलाए हुष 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 ऑुष हुष कर समय घंथखे पु estज पु थैंथ आप रखेक हुष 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 झाब 0 word अपर शान्त हो जाया तो बाद सी शरू करें प्लीस थोड़ा शान्त हो जाए थोड़ा प्लीस सबसे पहले तो तो मैं अपने मीडिया के सभी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो दिन संकल्प लिए का दिन था बारह फरवरी 2022 और तब से लेकर आज जब ये विध्यक के रूप में पारित हो गया है विध्यक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सहियोग और इसको जन जन तक पहुचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के माद्यम से हुआ है आज का ये दिन उत्राखंड के लिए बहुत बिसेश दिन है आज देव भूमी के अंदर देव भूमी की इस विध्यान सबाने आज ये विशेश विध्यक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को प्रतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उठती रही थी को पारित किया गया है इसके लिए मैं उत्राखंड विधान सवा के सभी सदस्यों का सभी अपने सभीयों का धन्यवाद करता हूं और विशेश रूप से उत्राखंड की देवतुल्य जन्ता का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनके कारण से ही उनके आशुरवात से ही उनके समंःथ से और उन्होंने जो हमको सरकार्मा आने का पारीत करपाएं इसके साथ मैं हमारे देश के यसश्वी प्रधान मंत्री आजणी नरेंद्र्दर मोदी जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उनकी प्रेणा से उनके मार्दसन में हमको आज ये विधायक प्राजी की विधान सवा में पारित करने का अवसर मिला और उनके मार्दसन में हमने काम किया हमको उनी से प्रेणा मिली एक भारत स्रेश भारत का जो उनका संकल्प है उसी संकल्प को अपनी प्रे मैं समान नागरिक सहिता का जो आउसर है चूंकि चुनाओ के वक्त आरणी प्रधान मंत्री जी यह आए थे उन्होंने भी जब हमने इस बात को रखा था हमारी पठी में रखा था उन्हीं के मारतसंद में रखा था यह कानून सबको एक तरह से समानता का कानून है सबको एक रूपता का कानून है सबकी एकता का कानून है सबका समान अधिकार का कानून है या इसके बारे में अलग-अलग बातें कर रहे थे लेकिन सारी बातें आज और कल जो दो दिन विधानसवा के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीज़ां इसपस्ट हो कि ये कानून हम किसी के खिलाप नहीं लाएं ये कानून किसी के बिरूद नहीं है बलकि ये उन माताओं बहनों बेटियों के लिए जिनके जीवन में कई बार कुरूतियों के कारण से कई बार असमानताओं के कारण से उनको अनेक कस्टों का सामना करना पड़ता था उनको या उनकी सरवागिन उन्नती के लिए ये कानून हमने बनाया है ये सब बच्चों के वी हित में मातर सक्ति के वी हित में इस कानून में जहां विवहा तलाक गुजारा भत्ता उत्रादिकार लीविन रिलेस्टिंसी जैसे जो अनेक महत्रपूर्ण विसें उन सभी विसेंगों को इस कानून में सामिल किया गया है और लगवग दो बरसों के इस कालखंड में लगवग 12 फरवरी 2022 से हमने जब इसका संकल्व लिया था उत्राखंड की देवतुले जंता के सामने रखा था उसके बाद हमने कमेटी का गठन किया था ड्राफ्ट बनाने वाली कमेटी उन प्रश्यों का भी मैं उनका भी दिल से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उन्होंने विविन बर्गों के बीच में जाकर उसकमेटी ने काम किया विविन धार्मिक संगठनों के लोगों से भी बात की उन्होंने जन जातियों के बीच में जाकर भी बात की अनेक अनेक संग के और जो डॉक्त बनाया उस का हमने मंत्री परसद में उसका अकलन किया और उसके बाद उसको बिधान्सवा में बिधेयक के रूप में प्रस्तुत किया आज बिधेयक पारित हो गया और मैं देवभूमी उत्राखंड की देवतुले जनता का धन्यवाद करना चाहता हूँ, विधान सभा के सभी सदस्यों का जिनोंने इसमें सहवागी होने का जिनको ये अउसर मिला है, जिनके हातों ये सुप काम हुआ है, उन सब का धन्यवाद करता हूँ, और आजनी प्रधान मुंत्री जी का व हमारी ये प्रिक्षया रहेगी हमने इसको यहां पारिद कर दिया है, यह एक्ट बना दिया है, वह जल्दी महामहीम राश्तपती जी के यहां से जैसे हमको सुवग्रति प्राप्त हो जाएगी, तो हम इसको कानून के रूप में राज्ये के अंदर लागू करेंगे, और र कर दो जाबूज कर लाय गया, इसको इसका है? I want to bring in now our legal editor, Nalini Sharma, also to kind of explain to you what the Uttarakhand civil code actually does to the current laws in place. Nalini, there's of course a lot of talk about what this does to marriage, to property and of course equal laws, same laws for all communities in the state. Let's focus of course on the one issue that everyone's been talking about, about living relationships and what UCC states about that in Uttarakhand now. Well Akshita, first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time, for several years it's been debated as to whether or not India should have UCC. In fact it wasn't very long back when we ourselves in Democratic newsroom were debating as to whether or not India is ready for UCC. But what was repeated time and again was that UCC there's no draft also available, so what is the question being asked? Now not only is there a draft in place, but Uttarakhand has officially enacted it as a law. As soon as it gets the assent, it will be enacted as a law. So it's a big, big breakthrough in the promise that has been given by the BJP time and again that they are going to bring in a uniform civil court for the entire country. Not for the entire country yet, but yes for Uttarakhand it has been brought in. But now talking about living relationships, it's one of the four main aspects that the Uttarakhand UCC deals with. Along with living relationships there are also aspects of marriage, divorce as well as succession that are mentioned in the bill. There are some very stringent measures that have been put in place regarding living relationships where any couple who is entering into a living relationship in Uttarakhand will have to get it registered with the local authorities. In fact the records are also going to happen with, going to be with the police and not just when they are entering into a living relationship. Even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that, they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order before those steps. There has been a lot of discussion about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy, one's personal life. Thanks very much Nalini for joining us. Uttarakhand Assembly after detailed discussions has now officially passed the Uniform Civil Code. It's now a reality in the state of Uttarakhand, the first state to go ahead and implement UCC. So now history being made in the state of Uttarakhand after a discussion. Remember that the bill was tabled yesterday by Chief Minister Pushkar Singh Dami and now after detailed discussions it's been passed by the State Assembly. So UCC becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of Uttarakhand. We've been getting you details also of what kind of provisions come into effect here. But the Chief Minister has repeatedly been saying that this is history that's been created on UCC in Uttarakhand. Let's cut across to the Chief Minister's reaction. How is this decision making us ourselves through our court? Well, we're all too eager to write the opportunity for this opportunity for us to towrite the country of this land. Once, I'll give this opportunity for the purpose of our country to the country. We all need to offer those to thecken of the country. We will be proud to the first place in Uttarakhand. We have the opportunity for the incident, when we have already seen this issue of UCC in that Uttarakhand. बलकि एक भारत की एकात्माक्ता का सूत्र है हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान बनाया था देवभूमी उत्राखन से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है धरातल पर उतरने जा रही है और समूचे देश को एक अपेक्ष के साथ कि हम इस दिसा में आगे वड़ रहे हैं देश के अन्य राजजी भी इस दिसा में आगे वड़े हैं देश के अन्य राजजी भी इस दिसा में आगे वड़े हैं Okay, I'm gonna cut across to my colleague Ashutosh Mishra who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out मुकुट से ले करके पकड़ी माला गंशा सब कुछ ले करके यहां पर आए गया और सड़को पराव समझे पहले लोग कम थे लेकिन जैसे जैसे शाम मुझे लगा कि आज वोड़िंग होगी उसके बाद यहां संख्या पर नहीं लगी और उसमें भी ज्यादा तरह संख्या में जहां अंदर कानून पास हो रहा था और जैसे ही वो नारे बादी के साथ जैसरा राम का उद्गोश हुआ और यह प्रस्ता उसके बाद पारिज वा तुरंट में बाहरा यह दिखाने के लिगी कैसे यहां पर आज कम से कम किसी से लिबरेशन से कम मौका नहीं है अंजना Okay, so that's Ashutosh reporting for us from Deiradun where he's showing us a sense of the celebrations. BJP leader is celebrating the fact that a common law now on marriage, on divorce, on property, on inheritance has now passed the assembly test in Uttarakhand. It was expected that it would sail through easily and that's exactly what's happened and that makes Uttarakhand the very first state to go ahead and implement UCC. It's led to a lot of speculation that perhaps many other states will now follow suit, that many other BJP rule states in particular will now start their conversation, start pushing forward, steamrolling ahead with their plans to introduce UCC. And considering that it's something that's also mentioned to the BJP manifesto, is this now going to set the ball rolling for a nationwide UCC as well, something for which there have been multiple indications a committee has also been set up. Of course, if you talk about the Uniform Civil Code as well, that has been passed in the Assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the Assembly. Let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs. Ashutosh Mishra in just a bit to get you those updates of what's really playing out there, but you can hear the celebrations around Ashutosh as well. So the nod has been given now to the UCC, a uniform civil law being put in place for all communities within the state. And live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand Assembly. These are BJP MLAs who you can hear chanting, raising slogans. Even yesterday when the bill was tabled, there were slogans of Jai Shri Ram Bharat, Mata Ki Jai, that were raised by BJP MLAs. All of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhami, who's been working on this for the last many, many months, been actively a part of drafting the UCC as well. The Uniform Civil Code suggestions and with regards to, you know, the directives that are put in place, there's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins. But we'll get to that in just a bit. I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast. Ashutosh, celebrations breaking out. The BJP is fulfilling that big promise in Uttarakhand. Well, the Uttarakhand has created history. And while I'll cut you to these live shots of this celebration right outside the Assembly, Arvind Pandey, one of the BJP MLAs from Uttarakhand, is joining me here in the broadcast. How big a day for Uttarakhand and what do you mean? As you always say, the whole country will give water from the country, so the whole country will make a example for the whole country? This is the whole country. है और यह देश के लिए पुरे मोडल बनेगा बहुत खुशी की बात है लेकिन यह देखे विरोध था कंटेंशन को ले करके कि इसमें आप जो है पुलिस भेज रहे हैं आप जो है बेडरूम में पुलिस पहुचाना चाहते हैं जन जातियों को एक समान कानून नहीं है लेकि प्रक्ति गलत हो सकता है लेकिन लिए रिफॉर्म के तौर पर देखा जाएगा और पूरे देश के लिए ब्लुप्रिंट बनेगा पूरे देश के लिएक मोडल है और मैं जाता हूं सुप्रिम कोट का भी आदेश है की यूची सी पुरे स्टेट कोई सभी स्टेट हो लागू कर सकती है उसी करी मुटका घंडर ने काम किया है बधाई की पात्र रहे हैं और बादाए की पात्र रह बादताप मिशन है जली आख करी में हमें बादताराथ मूर मुटका पीजिस लुचैन ताम का गात्ति पहस्यू करी मूट देश सляकट में बादा थन्म्री इसे मलीवां तो इतेश चिभ आनव स्यू सर्ज के विबहां संन्पार याया है इंपनाज डिवर्गाध्न अप्ली चर्जाइ उत्राग्न अपन्हाजान प्राइब डिवाजित इन आजए प्रूंसित इजिए के लिए बिप्राग्नाज का इन शिर इन अपन। इन अजई हरा कोई कोई इन दोस्टांध गार्खेट태गे मैं जए इन अपनुलीज जए डि प्रिर्स्ताष्ट डिय्वार्स जिंग सबस्वार्स जानोरा इस्टाचर्शल इसन प्रिज पोडीजन चेजि़ग प्रिप्कूत प्रीज सबस्ट का अज़ करते हैं कि एफ्मेच्च多ठी इंन स्क्राइट कर एफ जोजिए पूजिए। का विज इप एमने और वोंगे केरुफ कि इंपाश। पन्हें काहते मादेह देडिए जर्स इप्रस कंव का रहा कहते हैं, où भी जब दोम मादेह लेखों कि इडिएर्वा,। यह बानल सो сам सीघ्य डिल्स, देडिए मेंटना लेनीटें विज हैं, क्याओ रहा हके कि ट ली जिए्यूं हैं, Candy and of course we have spoken to them, they are on board and there will be more and more reforms in the coming, but meanwhile you see, this is separate, everything here, BJP workers, supporters right at Chicago exit and basically the same. So there was no opposition to the bill at the last, but in fact on the first day face शचिशनीकराइब कर चिवस सेट विए औरो सेटेंगा आवा कट इने अपाइड कर जिरिए अतले अद्रच है इने केने लिए घले इने कि अच्य है पेंट आडर क्राम इस बेहां प्रुफिटर बाइड इने कि अच्तlais सेट्टानी कि विए इने कुछ्ट अखिटो इने कि ब्जब करो जोसे हैं में सेस्ट थ्रिफट बशुटिट न सेज़ू हम इन अराकनद इस अर्ज अँध्या भूर्प्ट आँ, जह रिखए बाद लूटह नसेतš है भूलिंगा हम इंक फुट्फिजमार्द लूट बडरा का का पीज़ू। – and especially in Gujarat and Assam these 2 chief ministres have already said that we are keeping a very close eye on these— the bills especially and also how it is going to be implemented and clearly the BJP laws will take a queue from Uttarakhand and to build does have been praffed this 182 piece patch with several volumes that consists nearly more than 700 pages कर दो फिखेर इंट फरुटने इस सब्सक्राइब कर देयरे मलहिश को सब्सक्राइब हुंआ ऑर ग्राइहा कि पूस्ट थे लिए प्रशावेश्ट एम अल्गेश्यरम अव् सक्षरेश्ट पट्रॉप एक बाड़ू तर इंट 10 सब्सक्राइब ट्रॉध बेराशन प्रॉप तो और नहीं है। इसके पिसके टो बनाओ जाननो जा इसके लीज़ंगरा एक चाहिए लेजि़जेश को पिसे नाओी किन्टी थीजि़ कहा कि दॉछ कर दूछ को लिए टॉछ को इसके जानोन। इपकर की दो इसके टोपीर होगोई जो पार के टॉछ एल कर? अब भारत मता की अब जो नहीं हो जाए तो जाए तो बादचीश सुरू करें प्लीज तोड़ा शांत हो जाए थोड़ा प्लीज सबसे पहले तो मैं अपने मेडिया के सभी मित्रों का सबका दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोगों ने लगातार जिस दिन से हम समान नागरिक सहिता कानून को बनाने के लिए जिस दिन हमने संकल्प लिया था वो संकल्प था वो दिन संकल्प लिए का दिन था बारह फरवरी 2022 और तब से लेकर आज जब ये विद्हक के रूप में पारित हो गया है विद्हक बन गया है आप सब लोगों का आप सब का बहुत प्रेम बहुत सहयोग और इसको जन जन तक पहुँचाने का काम उत्राखंड के अंदर आप सब लोगों के माध्यम से हुआ है आज का ये दिन उत्राखंड के लिए बहुत बिसेश दिन है आज देव भूमी के अंदर देव भूमी की इस विद्हक बिद्हक जिसकी लंबे समय से देश के अंदर लगातार लोगों को प्रतिक्षा थी लगातार जिसकी मांग उठती रही थी जो बरसों बरसों का इंतजार था वो देव अंदर आज इसको पारीद किया गया है इसके लिए मैं उत्राखंड विद्हान सवा के सभी सदस्यों का सभी अपने सहीवियों का धन्यवाद करता हूं और विशेश रूप से उत्राखंड की देवतुल्य जंता का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनके कारण से ही उनके आ आज हम ये कानून वना पाए समान नागरिक सहीता का जो एक्ट है जो विद्हाक है उसको हम पारीद कर पाए इसके साथ साथ मैं हमारे देश के यसश्वी प्रधान मंत्री आजणी नरेंद्र मोदी जी का भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि उनकी प्रेणा से उनके मार्द में हमको आज ये विध्यक प्राजी की विधानसवा में पारिद करने का अवसर मिला और उनके मार्द दस्ट में हमने काम किया हमको उनी से प्रेणा मिली एक भारत स्रेश्वारत का जो उनका संकल्प है उसी संकल्प को अपनी प्रेणा मानते हुए हम आगे बड़े और आरणी प्रधान मंत्री जी के मारदसन में उत्राखंड में समान नागरिक सहिता का जो आउसर है चुकि चुनाओं के वक्त आरणी प्रधान मंत्री जी यहां आये थे उन्होंने भी हमारे जब हमने इस बात को रखा था हमारी पार्टी में रखा था उन्हीं के मारदसन में र कानून है यह इसके बारे में अलग-अलग लोग अलग-अलग बातें कर रहे थे लेकिन सारी बात आज और कल जो दो दिन विधान्सवा के अंदर चर्चा हुई है उस चर्चा में बहुत चीजां इसपस्ट हो गई है कि यह कानून हम किसी के खिलाप नहीं लाए हैं यह कानू करताओं के कारण से उनको अनेक कस्टों का सामना करना पड़ता था अनेक बार उनको यात्माओं का सामना करना पड़ता था उनका आत्मबल कंजोर होता था उनके आत्मबल को मजबूत करने का काम उनको उत्थान की ओल ले जाने का काम उनकी सर्वांगिन उन्नती के लिए ये पूर्ण विसें उन सभी विस्यों को इस कानून में सामिल किया गया है और लगवग दो बरसों के इस कालखंड में लगवग बारा फरवरी 2022 अा हमने जब इसका संकल्व लिया था उतराकरंड की देवतुले जंता के सामने रखा था उसके बदमने कमिटी का गठन किया था ड्राफ्ट बनाने वाली कमेटी उन कमेटी के सदस्यों का भी मैं उनका भी दिल से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उन्होंने विभिन बर्गों के बीच में जाकर उस कमेटी ने काम किया विभिन धार्मिक संगठनों के लोगों से भी बात की उन्होंने जन जातियों के ब चीचार स्में लिए बडु सुझाब demi amazing तालीश बड़े जनसंबात के मखिया दिल्ली में वी कारिकरम किया और चरौण बनाया उस ड़ाप का हमने आकलन किया हमारी मंत्री परिशद में उसका आकलन किया और उसके बाद उसको विधान सवा में विध्यक के रूप में प्रस्तूत किया आज ये विध्यक पारित हो गया है और मैं देव भूमी उत्राखंड की देवतुले जंता का धन्यवाद करना जाता हूं विधान सवा के सभी सदस्यों का जिनोंने इसमें सहवागी होने का जिनको ये अउसर मिला है जिनके हातों ये सुप काम हुआ है उन सब का धन्यवाद करता हूं और आजनी प्रधान मुंत्री जी का विशेश रूप से धन्यवाद करते हुए कि उत्राखंड की देवतुले जनता की तरफ से कि देश बनाने की तरफ उत्राखंड आगे बड़ा है उत्राखंड ने शुरुवात की है और भारतवर्स के अन्य राज्यों से भी हमारी ये पेक्ष्या रहेगी कि हमने इसको यहां पारित कर दिया है यहां एक्ट बना दिया है महामहीम अन्य बनिश्टां को भी सुनिशित करने काम करेंगे अन्त में मैं आप सका भी धन्य बात करता हूं बहुत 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 है अच्छी बिश्कर सिंग धामी थाजिए थाजिए अन्य बात करेंगे यहां थाजिए अच्छी बिल्को जाबूज कर लाया गया है इसका इसका बात कर दिया है बेवाटी संगी बात करेंगे अरेजित करेंगे डात करेंगे फसूइक बात करें Laden इसका ड Clegg थे वी की अट शुर बिलकों vraiment करेंगे व्राइन लहीक, बहुत बात करेंगे इसकाउ法 that in Uttarakhand now well Akshita first just touching quickly upon why this entire move is so historic because for a very long time for several years it's been debated as to whether or not India should have UCC in fact it wasn't very long back when we ourselves in democratic newsroom were debating as to whether or not India is ready for UCC but what is repeated time and again was that UCC there's no draft also available so what is the question being asked now not only is there a draft in place but Uttarakhand has officially enacted it as a law as soon as it gets the assent it will be enacted as a law so it's a big big breakthrough in the promise that has been given by the BJP time and again that they are going to bring in a uniform civil court for the entire country not for the entire country yet but yes for Uttarakhand it has been brought in but now talking about live-in relationships it's one of the four main aspects that the Uttarakhand UCC deals with along with live-in relationships there are also aspects of marriage divorce as well as succession that are mentioned in the bill there are some very stringent measures that have been put in place regarding live-in relationships where any couple who is entering into a live-in relationship in Uttarakhand will have to get it registered with the local authorities in fact the records are also going to happen with going to be with the police and not just when they are entering into a live-in relationship even if a couple is planning to break up or move out of a living arrangement like that they still have to inform the authorities and get all the paperwork in order before those steps there's been a lot of discussion about about whether that's a good thing or whether it's too much invasion into one's privacy one's personal life thanks very much Nalini for joining us Uttarakhand assembly after detailed discussions has now officially passed the uniformed civil court it's now a reality in the state of Uttarakhand the first state to go ahead and implement UCC so now history being made in the state of Uttarakhand after a discussion remember that the bill was tabled yesterday by Chief Minister Pushkar Singh Dami and now after detailed discussions it's been passed by the state assembly so UCC becoming a reality for the first time and the first state to do it is in the state of Uttarakhand we've been getting your details also what kind of provisions come into effect here but the chief minister has repeatedly been saying that this is history that's been created on UCC in Uttarakhand let's cut across to the chief minister's reaction and the people who have not been created in the state of regard as much as well as the defense of the threat to the charged for the government that is iniquity and the part of the kingdom of the state of the region so that we are the Helps the people who have a choice of the world mission that the opposition to the mid-plus government and we have a control, so that will all of us all of us be a force of the opposition to our forces and the force of the government of our team's reaction और देव भूमी से देश को दिशा देने का आउसर इस सदन के प्रतेक सदस्यों को आज उत्राखन की देवकुल्य देलता का प्रत्वी होने के कारण मिला। और मैंने पहले कहा कि ये सामाने विध्यक नहीं है बलकि एक भारत की एकात्माक्ता का सूत्र है। हमारे समिधान सिल्फियों ने जिस आउधारणा के साथ हमारा समिधान बनाया था। देव भूमी उत्राखन से आज वही आउधारणा साकार रूप लेने जा रही है। धरातल पर उतरने जा रही है। और समुचे देश को एक अपेक्ष्या के साथ कि हम इस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं। देश के अने राज्य भी इस दिसा में आगे बढ़े हैं। Okay, I'm gonna cut across to my colleague Ashutosh Mishra who's reporting right now from Tehradun where celebrations have broken out. दोल नगाड़ों की ओर लिए चलते हैं जहां पर जश्न चल रहा है नाच गाना महिलाएं पुरुष बड़ी संख्या में। और वो सब यहां ही कटा हुए थे कि जैसे कानून पास होगा उसके तुरंस वाद मिठाईया बाटी जाईगी और इसलिए आप देख रहे हैं अठीक इस तरफ विदान सभा जहां पराज उत्रा खंड इतिहास रचा है तरह दोन में ओ थेख विदान सभा के बाहर ये विदान सभा है और उसी जगह पर हुए विदान सभा में जहां अंदर कानून पास हो रहा था और जैसे ही वो नारे बादी के साथ जैसराम का पास के बाद पारिज वा तुरंत में बाहर आये दिखाने के लिए कि कैसे यहां पर आज कम से कम किसी सेलिबरेशन से कम मौका नहीं है अंजना Okay, so that's Ashutosh reporting for us from Deiradun where he's showing us a sense of the celebrations. BJP leaders celebrating the fact that a common law now on marriage, on divorce, on property, on inheritance has now passed the assembly test in Uttarakhand. It was expected that it would sail through easily and that's exactly what's happened and that makes Uttarakhand the very first state to go ahead and implement UCC. It's led to a lot of speculation that perhaps many other states will now follow suit, that many other BJP rule states in particular will now start their conversation, start pushing forward. Steve rolling ahead with their plans to introduce UCC and considering that it's something that's also mentioned to the BJP manifesto, is this now going to set the ball rolling for a nationwide UCC as well, something for which there have been multiple indications a committee has also been set up. Of course, if you talk about the Uniform Civil Code as well that has been passed in the assembly and you see those images also on your screens of the moment that it was passed in the assembly, let's cut across once again to Ashutosh Mishra for live inputs. Ashutosh Mishra in just a bit to get you those updates of what's really playing out there but you can hear the celebrations around Ashutosh Mishra as well. So the nod has been given now to the UCC, a uniform civil law being put in place for all communities within the state. And live images on your screens right now of the celebrations that have broken out outside the Uttarakhand assembly. These are BJP MLA's who you can hear chanting, raising slogans. Even yesterday when the bill was tabled, there were slogans of Jai Shri Ram Bharat, Mata Ki Jai, that were raised by BJP MLA's. All of them now congratulating Chief Minister Pushkar Singh Dhami who's been working on this for the last many, many months, been actively a part of drafting the UCC as well. The Uniform Civil Code suggestions and with regards to the directives that are put in place, there's been a lot of talk particularly on live-in relationships and the registration of live-ins. But we'll get to that in just a bit. I want to bring in Ashutosh Mishra now on this broadcast. Ashutosh, celebrations breaking out. The BJP is fulfilling that big promise in Uttarakhand. Well, the Uttarakhand has created history. And while I'll cut you to the live shots of this celebration right outside the assembly, Arvind Pandey, one of the BJP MLA from Uttarakhand, is joining me here in the broadcast. The Queen's first is traveling around K temperament. Jonathan Chiauk Pad's birthday party. Now, a beer fantasy party